अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आप लोगों के साथ paan pakora की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। बहुत ही ज़्यादा मज़े के और क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं। तो चलें स्टार्ट करते
paan pakora बनाने के लिए चीज़ें ले ली हैं, पालक ले ली है, बिल्कुल ही फ्रेश हमने पालक के पत्ते यूज़ करने। एक अदद आलू ले लिए, छोटा छोटा क्यूब्स में कट कर लिए। एक अदद प्याज ले लिए, इसे भी छोटा छोटा कट कर लिए। तीन अदद बारीक चॉप की हुई हरी मिर्चें ले लिए। एक कप बेसन ले लिया, बारीक चॉप की हुई पालक ले लिए। एक टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च का पाउडर, एक टीस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा, half teaspoon red chilli powder, half teaspoon अनारदाना, एक टीस्पून सूखा धनिया पाउडर। बाउल ले लिए, बारीक चॉप किए हुए इसमें प्याज ऐड कर देने हैं। बारीक चॉप किया हुआ आलू इसमें ऐड कर देना है। बारीक चॉप की हुई पालक इसमें ऐड कर देनी है। बारीक चॉप की हुई हरी मिर्ची इसमें ऐड कर देनी है। स्पाइसेस जो हमने ली हैं वो इसमें ऐड कर देनी है। अनारदाना और साबुत सूखा धनिया डालने से काफ़ी ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। हाफ़ कप इसमें बेसन ऐड कर देने हैं, इसे मिक्स कर लेने। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके पेस्ट बना लेने। पालक का एक पत्ता लेंगे, फ्रेश पालक का ही आपने यूज़ करना है। कुकिंग ऑयल इसमें लगाएंगे। जो हमने मिक्सचर तैयार किया है वो साइड पे रखेंगे और पालक के पत्ते को हमने फोल्ड कर लेना है। जिस तरह मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ सेम आपने भी इसे फोल्ड कर लेना है। दरमियान में जो है हम टूथपिक लगा लेंगे। इसी तरह सेम प्रोसेस की तरह हम सबको तैयार कर लेते हैं। इसी तरह सबको तैयार कर लिए। सिक्स टी स्पून बेसन के लिए हाफ़ टी स्पून इसमें नमक की ऐड कर देनी है। थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका पेस्ट बना लेना है। फ्राई पैन ले लिए, इसमें कुकिंग ऑयल ऐड कर दिए। एक को उठाएंगे, बेसन के मिक्सचर में इसे डिप करना है और इसे फ्राई कर लेना है। इसी तरह हम सबको फ्राई कर लेंगे। लाइट से ही इनका हमने गोल्डन कलर करना है।
लाइट सा गोल्डन कलर हो गया है। ऑयल में से इन्हें निकाल लेना है। बहुत ही ज़्यादा मज़े के paan pakora बनकर तैयार होते हैं। बहुत ही मज़े के क्रिस्पी जो है बनकर तैयार होते हैं। इंशाअल्लाह आप लोगों को ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। हरा धनिया और टमाटर की चटनी के साथ इसे सर्व करें। बहुत ही ज़्यादा मज़े के हमारे paan pakora जो हैं बनकर तैयार हुए हैं। इंशाअल्लाह आप लोगों को ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। टोमेटो केचप के साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। अब मिलूँगी आप लोगों से अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।